दोस्तों फाइनली वो दिन आ गया जब Katrina Kaif और Vicky Kaushal बी टाउन के न्यूली मैरिड जोड़ों के लिस्ट में शामिल हो गए हैं। जब से उनकी शादी की खबर ऑनलाइन सामने आई थी, सभी फैंस के लिए अपना एक्साइटमेंट को रोकना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। कपल की शादी की फोटो सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल रही है। इस बीच हमारी नजर पड़ी है Katrina Kaif के गले में पड़े Diamond के नेकलेस पर। जी हां दोस्तों, अपनी शादी के मौके पर Katrina Kaif ने जो ज्वेलरी कैरी की थी वो उनकी सुंदरता में और भी चार चांद लगा रही थी। आपको बता दें कि Katrina Kaif और Vicky Kaushal 9 दिसंबर 2021 को सवाई माधोपुर के सिक्स सेंसेस फोर्ट में नो फोन पॉलिसी के तहत एक इंटीमेट समारोह में शादी के बंधन में बंध गए। हालांकि प्यारे से कपल ने बहुत ज्यादा कोशिशें करी कि उनकी शादी की कोई भी फोटो या फिर वीडियो बाहर लीक ना हो, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि फैंस के दिल में कोई बात हो और ऊपर वाला उनकी विश को पूरा ना करे। फैंस बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे Katrina Kaif और Vicky Kaushal की शादी की फोटोज और वीडियोस को लेकर, और यही हुआ कि कटरीना की शादी के बाद उनकी फोटोज और वीडियो सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गई। आप भी देखिए जरा इन फोटोज को, लाल सुर्ख जोड़े में Katrina Kaif कितनी खूबसूरत नजर आ रही हैं। इसके साथ ही Vicky Kaushal बेज कलर की शेरवानी में कहर ढा रहे हैं। इस बीच हमारी नजर पड़ी है Katrina Kaif के शादी के बाद जो उन्होंने Diamond का मंगलसूत्र पहना है, क्योंकि फोटोज में अपने Diamond मंगलसूत्र को फ्लॉन्ट करती नजर आ रही हैं बॉलीवुड की ये डीवा, क्योंकि शादी के बाद बहुत ज्यादा खुश भी नजर आ रही हैं। सोशल मीडिया पर जिस तरीके से Katrina Kaif और Vicky Kaushal की शादी की तस्वीरें वायरल हो रही हैं, इस बीच कटरीना के गले में जो Diamond का मंगलसूत्र है उसने सबका ध्यान अपनी तरफ खींच लिया है। जी हां दोस्तों, शादी के बाद जो फोटोज वायरल हुई हैं उसमें Katrina Kaif के गले में Diamond का मंगलसूत्र दिखाई दे रहा है, जो फैंस को बहुत ज्यादा पसंद आ रहा है। इंटरनेट पर वायरल हो रही फोटोज में से हम खूबसूरत दुल्हन Katrina Kaif को शुद्ध सुहागन वाइब्स देते देख सकते हैं। एक्ट्रेस ने अपने बड़े दिन पर डिजाइनर सब्यसाची मुखर्जी का लाल लहंगा पहना था। उन्होंने अपने लुक को स्टेटमेंट माथा पट्टी, नेक पीस, मैचिंग इयररिंग्स और एक नथ से कंप्लीट किया था। इस दौरान दुल्हन ने अपना Diamond का खूबसूरत मंगलसूत्र भी फ्लॉन्ट किया।